दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे women's one day trophy match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा Vidarbha women versus Rajasthan women के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर है जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में दोनों टीमों का लास्ट मैच का क्या स्कोर कार्ड रहा है, कौन सा बैट्समैन किस नंबर पर बैटिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको लाइन आउट होती है टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम चाहिए तो देखिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप स्पोर्ट्सी ऐप को पहली बार डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो स्पोर्ट्सी ऐप आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम देता है। तो बस आपको स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद जब रजिस्टर करो तो वही नंबर डालना जिससे आपका पेटीएम अकाउंट बना हुआ है, तो तुरंत आपके पेटीएम में सौ रुपये फ्री आ जाएंगे। दोस्तों अगर बात करें यहाँ से राजस्थान वुमेन के लास्ट मैच के बैटिंग स्कोर कार्ड के बारे में, तो प्रियंका शर्मा और जैसी अख्तर आपको ओपन करते हुए नजर आएगी। प्रियंका ने लास्ट मैच में तेईस रन करे, वहीं अख्तर ने जीरो रन पे आउट हो गई। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिएगा दोस्तों, जीरो वाला प्लेयर कभी भी हीरो बन सकता है। आयुषी गर्ग आपको नंबर तीन पे नजर आएगी, लास्ट मैच में पंद्रह रन करे। ज्योति चौधरी आपको नंबर चार पे नजर आएगी, लास्ट मैच में चार रन करे। संगीता कुमावत आपको जो है नंबर पाँच पे नजर आएगी, लास्ट मैच में छः रन करे। बबीता मीना आपको नंबर छः पे नजर आने वाली है। दोस्तों लास्ट मैच में जो है इकसठ रन इन्होंने करे थे। वहीं दोस्तों अगर राजस्थान वुमेन के लास्ट मैच के बॉलिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो सुमन मीना ने यहाँ से नौ ओवर में इक्कीस रन देके एक विकेट निकाला। बबीता मीणा ने छः ओवर में उन्नीस रन दी, कोई विकेट नहीं निकाल पाई। सोनल के बारे में बात करें दस ओवर में तैंतीस रन देके एक विकेट निकाले। सिद्धि शर्मा ने सात ओवर में बत्तीस रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई। सानू सेन ने सात ओवर में छब्बीस रन दिए, कोई विकेट नहीं निकाल पाई। कौशल्या चौधरी ने छः ओवर में ट्वेंटी नाइन रन दिए, कोई विकेट ये भी नहीं निकाल पाई।
दोस्तों अगर बात करें विदर्भा वुमेन के लास्ट मैच के बैटिंग स्कोर कार्ड के बारे में तो शिवानी धार ने आपको ओपन करते हुए नजर आएगी वैष्णवी के साथ। शिवानी लास्ट मैच में जीरो रन पे आउट हो गई थी, वहीं यहाँ से वैष्णवी ने चौंतीस रन करे। दिशा आपको नंबर तीन पे नजर आएगी, लास्ट मैच में सैंतीस रन इन्होंने करे थे। वहीं दोस्तों अगर बॉलिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें विदर्भा वुमेन के लास्ट मैच के, तो कोमल ने सात ओवर में आठ रन देके तीन विकेट निकाले। आर्य गोहाने ने सात ओवर में सत्ताईस रन देके दो विकेट निकाले। कंचन ने साढ़े सात ओवर में नौ रन देके तीन विकेट निकाले। वेदांती पाँच ओवर में सत्रह रन देके एक विकेट निकाली थी और नुपुर के बारे में बात करें छः ओवर में नौ रन देके एक विकेट निकाला। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों ये वुमेंस के मैचेस में कवर नहीं करता हूँ, ना ही वीडियो बनाता हूँ, ना ही आपको टीम देता हूँ, लेकिन ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है और कुछ इस मैच में ट्रंप प्लेयर भी होंगे, इसलिए सिर्फ आपके लिए ये मैच मैं कवर कर रहा हूँ और सुबह जल्दी उठ के इस मैच की आपको फाइनल टीम भी दूंगा। यार इतना सब कुछ करता हूँ, कोई आपसे पैसा नहीं लेता हूँ, ना मुझे कोई यूट्यूब से पैसा मिल रहा है वीडियो बना के। मैं सिर्फ ये चीज़ें करता हूँ सपोर्ट के लिए, ताकि मुझे सपोर्ट मिलेगा, अच्छा लगेगा। यार बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने के लिए। आपको लगता होगा कि आपने 10 मिनट की वीडियो देख ली तो आपको सब कुछ पता चल गया है हर प्लेयर के बारे में, लेकिन भाई आपको 10 मिनट की वीडियो देखने से पता चलता है, लेकिन मुझे 10 मिनट की वीडियो बनाने से पता नहीं चलता, काफ़ी घंटों की मेहनत लगती है। फिर से बोल रहा हूँ, दिल से बोल रहा हूँ यार, जो भी भाई नए हैं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उम्मीद करता हूँ आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। यार आप मुझे सपोर्ट करोगे तो मैं आपको बदले में सिर्फ दुआ दे सकता हूँ, भगवान करता हूँ जो चीज़ आपको ज़िंदगी में चाहिए वो आपको हमेशा मिले। चलिए बातें बहुत हुई, बात करें हमारी फैंटेसी टीम की, तो आपके पास विकेट कीपर में चौधरी का ऑप्शन है, यहाँ से माधव का ऑप्शन होने वाला है और शिवानी हो जाएगी। देखिए दोस्तों अगर बेस्ट ऑप्शन के बारे में बात करूँ तो शिवानी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन होने वाली है। सिलेक्शन वाइज देखोगे तो काफ़ी कम इनका सिलेक्शन है, ओपन करने आएगी और लास्ट मैच में सबसे बड़ी बात जीरो रन पे आउट हो गए। जो जीरो रन पे आउट होता है ना, उस प्लेयर को मैं अपनी टीम में जगह देता ही हूँ, क्योंकि जीरो वाला प्लेयर कभी भी हीरो बन सकता है। तो शिवानी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है। बाकी चौधरी और माधव के बारे में बात करें तो ये आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। ठीक है, फिलहाल मैं शिवानी को ही ले रहा हूँ अपनी टीम में। बैटिंग में, बैटिंग से बात करूँ, अख्तर हो जाएगी लास्ट मैच में, ये भी जीरो रन पे आउट हुई थी। दिशा आपको नंबर तीन पे खेलते हुए नजर आ जाएगी। प्रियंका शर्मा भी आपको जो है ओपन करते हुए नजर आ जाएगी। फुलामी आपको मिडिल ऑर्डर में खेलते हुए नजर आएगी। फिलहाल बात करूँ, मैं अख्तर को रख रहा हूँ और यहाँ से जो है प्रियंका को रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे राजस्थान का टॉप ऑर्डर थोड़ा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, तो इसलिए मैं राजस्थान के ओपनर को लेके जा रहा हूँ। और दिशा को चाहे से आप रख सकते हो, अगर मैं भी रखूँगा तो वो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो उसमें डिसाइड करूँगा मैं टॉस के अकॉर्डिंग।
ऑलराउंडर में बात करें, यहाँ से नगवानी हो जाएगी, मिडिल ऑर्डर में आपको नंबर छः सात पे खेलते हुए नजर आ जाएगी, बॉलिंग करवाएगी। बबीता मीणा के बारे में बात करूँ दोस्तों, नंबर छः पे बैटिंग करेगी, प्लस आपको बॉलिंग भी करवाएगी, एक मस्त ऑप्शन होने वाला है। सुमन मीना आपको नंबर सात पे बैटिंग करेगी, प्लस बॉलिंग करके देगी, एक और अच्छे, दोनों विकेट टेकर बॉलर है, दोनों क्या तीनों ही मैं बोलूँगा विकेट टेकर बॉलर होने वाले। कोहाले एक और अच्छा ऑप्शन होने वाला है। वहीं यहाँ से एक और प्लेयर के बारे में बात करूँ दोस्तों, तो यहाँ से जो है थंडर हो जाएगी, जो कि आपको जो है अब यहाँ से विदर्भा से ओपन करके देगी। इस चीज़ को ध्यान में रखिए, बॉलिंग का कंफर्म नहीं है लेकिन ओपन करके देगी। अच्छी प्लेयर है, टैलेंटेड प्लेयर है, तो मैं इनको रख रहा हूँ। सिलेक्शन वाइज भी काफ़ी कम इनका सिलेक्शन है। वहीं कोहाले हो जाएगी, मीणा हो जाएगी, बबीता मीणा और यहाँ से नगवानी को मैं लेके जा रहा हूँ। बॉलिंग में बात करें दोस्तों, यहाँ से जंजाद आपके लिए एक और मस्त ऑप्शन होने वाली है। कलाल विकेट टेकर बॉलर है, इस चीज़ को ध्यान में रखिए राजस्थान की तरफ से। और गोहाने एक और अच्छी प्लेयर है। अब ऐसे ऑप्शन तो यार आपके पास काफ़ी है बॉलिंग में, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ से तीनों को जा रहा हूँ। अब दोस्तों हो सकता है कि यहाँ से जो मैं दो बैट्समैन ले आऊँ ना, इन दो में से भी, भी फाइनल टीम जब मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, दो में से भी एक ही बैट्समैन को मैं रखूँ और एक बॉलर एक्स्ट्रा ले लूँ, या फिर एक ऐसा ऑलराउंडर जो बैटिंग बॉलिंग करे अगर कोई नया खेलता है तो। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, मिनी ग्रैंड लीग, जो भी चीज़ खेल रहे हैं, ठीक है, अब इन मैचेस में एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आपको विन करना है तो वो एक रणनीति जिसको बोलते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। अगर उस चीज़ को आप ध्यान से समझोगे तो इसलिए आप विन करोगे। देखो जो वुमेन्स के मैचेस होते हैं ना, इस चीज़ को ध्यान में रखिए, वुमेन्स के जो मैचेस होते हैं उनमें ज़्यादा स्कोर नहीं बनता, आप देखे होंगे। अगर टी ट्वेंटी होगा तो सौ या एक सौ दस रन पे जो है टीमें ऑल आउट हो जाती है। वनडे होगा तो डेढ़ सौ एक रन पे ऑल आउट हो जाती है। मतलब अगर मान के चलिए अभी ये वनडे मैच है तो इसमें मुझे लगता है डेढ़ सौ रन पे टीम ऑल आउट हो जाएगी। अब डेढ़ सौ रन अगर टीम बना रही है तो कोई उसमें ऐसा तो होगा नहीं कि वुमेन जो है, एक बैट्समैन जो है वो शतक लगा दे, ठीक है भाई, क्योंकि अगर वो शतक लगाएगा तो डेढ़ सौ रन कहाँ से बनेंगे। डेढ़ सौ रन का मतलब है कि एक प्लेयर जो है मुझे लगता है फिफ्टी बना सकता है, बाकी जो है बीस पच्चीस रन करके आउट हो जाए। तो वुमेन मैचेस में जो है ज़्यादा नहीं होता कि कोई प्लेयर जो है कोई पचास रन वुमेन बना दे, इस चीज़ को थोड़ा सा थोड़ा <coughs> दूर रखा जाए। अब वुमेन मैच में एक चीज़ को ध्यान में रखना, एक बैट्समैन से ज़्यादा एक बॉलर इंपॉर्टेंट होता है, या फिर एक ऑलराउंडर जो बैटिंग बॉलिंग करे वो तो अलग ही हो गया, लेकिन अगर आप बैट्समैन को रख रहे हो वुमेन्स के मैच में तो मैं आपको बोलूँगा भाई आप बॉलर के साथ ही जाइए। अब क्यों, वो मैं आपको एक डिटेल के साथ समझाता हूँ इस चीज़ को। मान के चलिए एक बैट्समैन मुझे लगता है वुमेन के मैच में 25 से 30 रन बना देगा, ठीक है, 25-30 रन आपको करके दे देगा। लेकिन एक बॉलर अगर आपको 10 ओवर डालेगा ना, एक वुमेन जो है 10 ओवर डालेगी वुमेन्स क्रिकेट में, तो वो इजीली है ना कम से कम भी नहीं तो दो विकेट तो आपको निकाल के दे देगी। अब दो विकेट का मतलब है भाई वो आपको 50 पॉइंट तो सीधे सीधे दे दी, प्लस अगर वो एल बी डब्ल्यू या बोल्ड करती है तो आपको 8 पॉइंट एक्स्ट्रा मिलते हैं, तो 8 और 8 16 कर लो आप। तो अगर सीधे से बात कर लो, अगर मैं सीधे से भी समझाऊँ, अगर एक प्लेयर 25 रन बनाता है वुमेन का, आपको, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा बोनस वगैरह मिला के आपको तीस पॉइंट दे देगा। वहीं एक बॉलर जो है, ये तो बैट्समैन का मैंने आपको बताया, एक बॉलर जो है मिनिमम दस ओवर में एक विकेट तो कंपलसरी यार वो निकाल ही लेगी। एक विकेट के अगर वो बोल्ड कर दी तो आपको तैंतीस पॉइंट दे देगी। तो एज कंपेयर करें तो एक बैट्समैन से ज़्यादा रन जो है आपको पॉइंट बॉलर विकेट निकाल के दे देता है। तो वुमेन्स मैच अगर आप खेलते तो बैट्समैन से ज़्यादा बॉलर को पिक करिए। फिलहाल मैंने इन सबको पिक कर लिया है, बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मैं दे ही दूंगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ से मैं आपको तीन ऑप्शन दूंगा, नगवानी, बबीता मीणा और सुमन मीणा, तीनों आपके पास एक अच्छे ऑप्शन होने वाले। फिलहाल मैं अगर बात करूँ तो देखिए सुमन मीणा को कैप्टन और बबीता मीणा को वाइस कैप्टन लेके जा रहा हूँ। दोस्तों टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें तो फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट है वो ज्वाइन कर लेना, बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, उसके लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम चाहिए तो देखिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप स्पोर्ट्सी ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो स्पोर्ट्सी ऐप आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम देता है। तो स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना। स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद जब रजिस्टर करो तो वही नंबर डालना जिससे आपका पेटीएम अकाउंट बना हुआ है, तो तुरंत आपके पेटीएम में सौ रुपये फ्री आ जाएंगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।